फानिली चेनई सुपर किंग एंड एमेज धोनी ने चेनई सुपर किंग का आने वाला 2024 IPL में कप्तानी पद का जिम्मा रीतुरज गैकवाट को दे दिये हैं इससे पहले 2022 की IPL में जब धोनी ने जटेजा को कैप्टेंसीब बनाया था तब सुरुवाती मैचों में जटेजा ने खराब कप्तानी के वज़ा से चेनई को हरवा दिया जिसके बाद चलती IPL के बीच में ही धोनी ने फिर से कप्तानी के जिम्मा खुद ले लिया जहां एक तरब धोनी ने अपने बढ़ते बालों से लोगों में ये संकेत दे भिया है कि 2024 का IPL लाश्ट IPL होगा उनके केरियर का इसलिए धोनी जानी से पहले चेनई सुपर किंग को नया कप्तानी देकर सेट करके जाना चाहते हैं ऐसे किया चेनई सुपर किंग रितुराज के क्वार्ड को कप्तानी देकर सही किया कॉमेंट अपना राय जरूर से अकरेश वीडियो को लाइक इंडो नीज को सस्क्राइब करेजिए